नमस्कार दोस्तों, जय मां भद्रकाली। स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। तो तुला राशि वालों हो जाओ सावधान। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में आपके दुश्मनों की सारी अकड़ निकल जाएगी। जी हां दोस्तों, इन 24 घंटे के समय में आपको अपनी जिंदगी में तीन बहुत बड़े परिवर्तन देखने को मिलेंगे। दोस्तों, बस बहुत हुआ। आपको अपने जीवन में जितना दुख देखना था आपने देख लिया। आपके दुश्मन ने आपके कदम कदम पर बड़े बड़े धोखे दिए हैं। आपने तो इस दुनिया में सबका भला करना चाहा। आपके सामने जब भी कोई व्यक्ति दुख में आया, आपने जितना हो सका उसकी मदद करने की कोशिश की है। लेकिन इस दुनिया ने दोस्तों आपकी अच्छाई का कदम कदम पर बहुत गलत फायदा उठाया है। लेकिन बस अब आपको चिंता करने की, आप परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। देखिए दोस्तों, भगवान के घर दिए जरूर होती है, लेकिन अंधेर नहीं होता। और अब आपके दुश्मनों पर ऊपर वाले की लाठी चलने वाली है। आपका दुश्मन चाहे कितनी ही जोर लगा ले, चाहे कितनी ही कोशिश कर ले, लेकिन अब वह आपका बाल भी बांका नहीं कर सकेगा। क्योंकि दोस्तों, अब आपकी किस्मत में तीन ऐसे राजयोग का निर्माण हो रहा है जो आपकी जिंदगी पूरी तरीके से बदल कर रख देंगे। जी हां बेटा, मैं जानता हूं तुमने अपने जीवन में कदम कदम पर बहुत संघर्ष किया है। तुमने कभी किसी के आगे अपनी मुसीबत का रोना नहीं रोया। तुमने कभी किसी से रो रो कर मदद मांगने की कोशिश नहीं की। लेकिन इस दुनिया ने तुम्हें कदम कदम पर बहुत लज्जित किया है, बहुत परेशान किया है। इन बस अब तुम्हें इन सभी चीजों से छुटकारा प्राप्त होगा। आने वाले अगले 24 घंटे का समय तुम्हारे जीवन में खुशियों के साथ साथ धन दौलत भी लेकर आने वाला है। लंबे समय से रुका हुआ पैसा भी प्राप्त होगा। साथ ही साथ आप देखोगे कि 24 घंटे में जो कम बरसों से अटके पड़े थे, वह काम बहुत ही आसानी से पूर्ण होंगे। लेकिन बस आज जो सावधानी मैं बताने वाला हूं, तुम उसे ध्यान से सुन लेना और आज के इस वीडियो को अंत तक देख लेना, क्योंकि बेटा यह वीडियो तुम्हारे लिए किसी वरदान से काम नहीं है। इस वीडियो में जो जानकारी मैं देने वाला हूं, जो बाद में बताने वाला हूं, वह सुनने के बाद तुम्हारी भी होश उड़ जाएंगे। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आप इस वीडियो को प्यार भरा लाइक कर दीजिए। हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं, तो आप भी प्यार बरसाएं और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। उसी के साथ कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय बजरंगबली जरूर लिखना, आपके सारे बिगड़े काम बन जाएंगे। कहते हैं कि जिसके विचार सुंदर हो वह व्यक्ति कभी भी कहीं भी पराजित नहीं होता है। सफलता उसको निश्चित मिलती है। मित्रों, मेहनत, कर्म और उचित ज्ञान के बिना कोई भी व्यक्ति सफलता हासिल नहीं कर सकता है। सफलता प्राप्ति के लिए आपके मन और विचारों का शुद्ध होना अति आवश्यक है। अर्थात गुरुजी कहना चाह रहे हैं कि हमेशा अपने विचार और मन को शुद्ध एवं तरोताजा रखिए, तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाएंगे, सफल हो पाएंगे। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा।
आपके लिए बहुत सी चुनौतियां सकारात्मक रहेगी। अर्थात कहने का तात्पर्य यह है कि इस समय बहुत ही बढ़िया आपके लिए रहने वाला है। आपको ध्यान रखना है कि पारिवारिक मुद्दों को लेकर कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लेने होंगे जो कि पारिवारिक व्यवस्था के लिए बेहतर भी रहेंगे। लेकिन निर्णयों को लेने से पहले परिवार के बारे में भी आपको सोच विचार कर लेना है। प्रॉपर्टी या किसी अन्य मुद्दे को लेकर जो गलतफहमी चल रही थी, वह किसी की मध्यस्थता से दूर होगी। अर्थात मध्यस्थता कराने वाला व्यक्ति कोई घर का ही होगा। लेकिन आपको इसके अंतराल में यह भी ध्यान रखना है कि किसी बाहरी व्यक्ति का हस्तक्षेप आपके घर परिवार में बिल्कुल ना हो। जब गलत फहमियां दूर होगी तो आप तनाव मुक्त होकर अन्य गतिविधियों पर ध्यान दे पाएंगे। वहीं जो घर के वरिष्ठ और अनुभवी व्यक्ति है, उनकी सलाह अगर आप लेंगे तो सलाह आपके लिए फायदेमंद रहेगी। सिर्फ इस बात का ध्यान जरूर रखना है कि कोई भी विचार विमर्श करते समय अभद्र भाषा का प्रयोग न करें, क्योंकि आपकी भाषा, आपकी वाणी ही आपकी सबसे बड़ी पहचान है। मित्रों, अपने मुंह से अनमोल शब्द निकालिए, क्योंकि इसका प्रभाव आपके व्यवहार पर जल्दी ही दिखता है। वहीं आपको बता दें कि सिर्फ इस बात का ध्यान रखें कि अभद्र भाषा का प्रयोग न करें, क्योंकि होगा यह कि इससे आपके संबंध भी खराब हो सकते हैं। क्योंकि मित्रों, भाषा का संबंध जो होता है वह रिश्तों से होता है। यदि आप चाहते हैं कि आपके रिश्ते मधुर बने रहें तो आप अच्छी और सरल भाषा का प्रयोग करें। वहीं बिजनेस की स्थितियां पहले की तरह ही रहेगी, क्योंकि इस समय कोई भी परिवर्तन नजर नहीं आ रहा है। कार्य संबंधित कुछ नीतियों में परिवर्तन करने की जरूरत है और नौकरी पेशा लोग किसी प्रोजेक्ट को करेंगे जिससे कंपनी को फायदा होने वाला है और पारिवारिक सदस्यों के बीच संबंध जो हो सकता आत्मक और सहयोगात्मक पूर्ण रहेंगे। वहीं मित्रों, प्रेम संबंध फिर से मधुर रहेंगे। जैसा आप चाहते हैं वैसा ही प्रेम संबंध इस समय बन रहा है। मित्रों, आपको बता दें कि वरिष्ठ सदस्यों के मार्गदर्शन और सलाह का अनुसरण करना आपके लिए हितकारी रहेगा, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। इसलिए मित्रों, आपको सलाह दी जाती है कि आप मार्गदर्शन का अनुसरण करें। वहीं विद्यार्थी अपने नए सत्र को लेकर उत्साहित रहेंगे, क्योंकि जीवन में कुछ तो नया होने वाला है जो विद्यार्थियों के लिए बेहतर साबित होगा। वहीं ध्यान रखें कि आलस्य की वजह से आपके कुछ काम अधूरे भी रह सकते हैं और इसका असर आपकी आर्थिक स्थिति पर भी पड़ेगा। अपना आत्मविश्वास और कार्य क्षमता को मजबूत बनाकर रखना बहुत आवश्यक है, क्योंकि मित्रों, जब तक आत्मविश्वास मजबूत नहीं होगा तो आपकी कार्य क्षमता भी मजबूत नहीं रहेगी।
व्यवसाय लोग व्यवस्था उचित बनाकर रखेंगे। वहीं सहयोगियों और कर्मचारियों पर आपका विश्वास कर्मचारियों की कार्य क्षमता को बढ़ाएगा। सरकारी सेवारत व्यक्तियों को कुछ नए प्रोजेक्ट पर काम करना पड़ सकता है तो काम ज्यादा होने से मानसिक तनाव भी रहेगा और पारिवारिक सदस्यों का एक साथ कुछ समय व्यतीत करना घर के वातावरण को खुशनुमा बनाएगा और अविवाहित व्यक्तियों के लिए भी कोई शुभ सूचना प्राप्त हो सकती है। मित्रों, जोड़ों तथा मांसपेशियों में दर्द की शिकायत रह सकती है तो व्यायाम और योग के लिए भी समय निकालें। समय का अभाव है। जी हां, आपको बता दें, समय का अभाव है। समय के अभाव में कुछ काम अधूरे रहेंगे तो कुछ काम छूट भी सकते हैं। वहीं आपकी उत्तम कार्यप्रणाली और आत्मविश्वास आपके लिए बेहतरीन परिस्थितियां तैयार कर रही है। घर और समाज में आपकी किसी विशेष उपलब्धि को लेकर आप सम्मानित होंगे और महत्वपूर्ण यात्रा संबंधित योग भी बन रहे हैं। यह समय दूसरों की गतिविधियों को नजरअंदाज करके खुद पर ध्यान देने का है। मित्रों, जब तक आप अपने ऊपर ध्यान नहीं देंगे तब तक आपका जीवन में सफल होना लगभग नामुमकिन सा है। अपने ऊपर ध्यान दें, अपने जीवन पर ध्यान दें, अपने लक्ष्यों पर ध्यान दें। आखिर आप क्या करना चाहते हैं? अपने काम करने के तरीकों पर फिर से विचार करें। इस समय मेहनत ज्यादा और फायदा कम मिलने की स्थिति बन सकती है। मित्रों, आपको आपकी मेहनत का अच्छा नतीजा आने वाले समय में मिल सकता है। आपको इस वक्त सिर्फ मेहनत पर ध्यान देना है और दाम्पत्य संबंधों में एक दूसरे का सम्मान करें। थोड़ा समय मनोरंजन में भी बिताएं और मौसम की वजह से शरीर में दर्द और हल्के बुखार जैसी स्थिति बन सकती है। अपनी संतुलित दिनचर्या रखें, संतुलित खानपान रखें और कुछ मामलों में आप डर कर गलत कदम उठा सकते हैं। खुद को संभालना होगा। मित्रों, ये जो परिस्थितियां बन रही है, यह परिस्थितियां इतनी भी बुरी नहीं है कि आपके जीवन में सब कुछ उल्टा पुल्टा हो। भावनाओं को खुद पर हावी न होने दें, वरना निराशा हो सकती है। और आर्थिक फायदा अगर आप चाहते हैं मित्रों, थोड़ी सी मेहनत करें होगा। काम में डिसिप्लिन रखना जरूरी होगा और लोगों की बातों के कारण रिलेशनशिप पर नकारात्मक असर बिल्कुल भी ना होने दें। शरीर को डिटॉक्स करते रहें और मित्रों, लो बीपी और शुगर की तकलीफ ना हो, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। छात्र जो हैं, पढ़ाई में अच्छा प्रदर्शन करेंगे। ऐसा नहीं है कि पूरा समय आप ऐसे ही बेकार के कामों में निकाल देंगे। नहीं मित्रों, अनुकूल स्थिति बन रही है। मेहनत करते रहें, फल प्राप्त अवश्य होगा। काफी समय से जिस लक्ष्य को पाने की कोशिश आप कर रहे थे मित्रों, उसे हासिल कर पाएंगे। ज्यादातर काम समय पर ठीक ठाक तौर से होने से अपने काम पर गर्व महसूस करेंगे और धार्मिक कामों में भी आपकी रुचि रहेगी।
मित्रों, आप देखेंगे कि एक समय के बाद अचानक से कोई मुश्किल आ सकती है, लेकिन आपको मेहनत से सफलता मिल पाएगी और उस मुश्किल समस्या को आप हल भी कर लेंगे। मित्रों, बता देते हैं कि धार्मिक कामों में जो रुचि आपकी बढ़ रही है, इसे बढ़ने दें, क्योंकि इस वजह से ही आपके जीवन में कुछ सकारात्मकता आएगी और किसी की गलत सलाह पर अमल करना नुकसानदायक हो सकता है। बेहतर होगा कि अपने फैसलों को सबसे ऊपर रखें। बिजनेस करने वाले प्रभावशाली लोगों के जरिए आपको नई जानकारियां मिलेगी और प्रॉपर्टी संबंधित बिजनेस में विशेष फायदा मिलेगा और नौकरी पेशा लोगों के प्रमोशन के योग्य बन रहे हैं तो अपने काम से संबंधित सावधानी और ईमानदारी रखें। घर परिवार में सुखद माहौल रहेगा और प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां बढ़ेगी, जिससे आप बहुत खुश रहेंगे। मित्रों, काम के बोझ का नेगेटिव असर आपकी सेहत पर भी पड़ सकता है। थकान, बदन दर्द की समस्या हो सकती है और नए लोगों के साथ बिताए समय से प्रसन्नता रहेगी। पुरानी बातों को सुधारने की कोशिश आपकी सफल हो सकती है। मित्रों, पुरानी बातें जल्द से जल्द सुधारें और किसी भी बात का असर आपकी इच्छा शक्ति और विश्वास पर ना हो, इस बात का भी ध्यान रखें और लोगों के कमेंट्स से खुद को नकारात्मक होने से बचाएं, क्योंकि कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। काम वक्त से पहले पूरा करने से राहत महसूस हो सकती है और रिलेशनशिप के बारे में बिल्कुल विचार न करें। अभी सिर्फ और सिर्फ आपको करियर पर ध्यान देना है। मित्रों, बदलाव का समय है, किसी योजना पर काम होगा और आप किसी परिस्थिति में अपना काम पूरा करवा लेंगे। रुका हुआ जो भी पैसा है वह पैसा आपको प्राप्त होगा। कहते हैं कि जब कोई हाथ और साथ दोनों ही छोड़ डाच देता है, तब कुदरत कोई न कोई उंगली पकड़ दाहने वाला भेज देता है। उसी को ईश्वर कहते हैं, उसी को परमात्मा की कृपा कहते हैं। क्योंकि मित्रों, जीवन में अक्सर आपने भी देखा होगा कि जब बहुत ज्यादा दुख आता है, बहुत ज्यादा तकलीफ बढ़ जाती है, तब अचानक से एक एहसास हमें होता है कि हाँ, जीवन में सब कुछ अच्छा है, तो बस उसी एहसास को परमात्मा कहते हैं। तो गुरुजी का यह ज्ञान समझने के बाद आगे बढ़ते हैं। मित्रों, बता देते हैं कि आपको समय की शुरुआत में थोड़ा सा सावधान रहना होगा, क्योंकि आपके और परिवार वालों के बीच किसी छोटी सी बात को लेकर मतभेद होने की आशंका बन रही है। और बता देते हैं कि परिवार में आप सामंजस्य बनाकर रखने में सफल रहेंगे। परिवार के हर एक व्यक्ति की बात को समझेंगे। कोई रुका हुआ खास काम मित्रों अगर आपके पास है तो किसी की मदद से पूरा होने की संभावना है। रुके हुए काम को पूर्ण प्रगति मिलेगी और काम तेजी से आगे बढ़ेगा।
बातचीत से परेशानियां सुलझेंगी। मित्रों, यदि आप आपस में बैठकर बातचीत करेंगे तो धीरे धीरे परेशानियां सुलझने लगेगी और व्हीकल या कीमती चीजों की खरीदारी करने का मन है तो समय बहुत अच्छा है। मित्रों, आपके घर में कोई टू व्हीलर या फोर व्हीलर भी आ सकती है। भाग्य आपका पूरा साथ दे रहा है। बस आपको मित्रों मेहनत करने से बिल्कुल भी नहीं रुकना है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं कि धैर्य रखें। मनचाहे काम ना होने पर परेशान होकर बिल्कुल भी रिएक्ट न करे, क्योंकि कभी कभी मित्रों अगर मन का हो तो अच्छा और न भी हो तो भी अच्छा, क्योंकि जो हमारे मन का नहीं होता है उसी में हम परमात्मा की खुशी मानकर भुला देते हैं। मित्रों बता देते हैं कि नजदीकी रिश्तेदारों पर भरोसा रखने से आपसी संबंध मजबूत होंगे, लेकिन आपको बता देते हैं कि भरोसा और उम्मीद दोनों में बहुत फर्क है। आपको उम्मीद किसी से भी नहीं रखना है, मेहनत खुद करनी है और हैसियत से ज्यादा खर्चा करना या उधार लेने से आपका तनाव बढ़ सकता है। कारोबार में किसी योजना पर काम करने से पहले उससे जुड़ी हर तरह की जानकारी हासिल करना जरूरी है और ज्यादा मेहनत करने की भी आपको मित्रों जरूरत है। बता देते हैं कि आपको मित्रों योजना जो है समय रहते बना लेनी है और उन योजनाओं पर जल्द से जल्द अमल करने की सलाह भी आपको दी जाती है। सरकारी नौकरी पेशा लोग अपरिचित इंसान के साथ व्यवहार करते समय सावधान रखें और मित्रों घर की व्यवस्था को लेकर परिवार में तनाव रह सकता है। लव अफेयर्स बदनामी का कारण बन सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहें। मित्रों और घर के बड़े बुजुर्गों की सेहत से संबंधित परेशानी हो सकती है। लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है और उचित इलाज आपको लेना है। मेडिटेशन और प्रार्थना के जरिए नकारात्मक सोच को बदलें। मित्रों, आप आध्यात्मिक बातों से जुड़ेंगे तो आपके काम आसानी से आगे बढ़ेंगे और खुद पर विश्वास बनाए रखें, क्योंकि स्वयं पर विश्वास रखना बहुत जरूरी होगा। पुरानी जिन बातों के कारण तनाव है उन्हें दूर करने के लिए प्रयत्न करें और गुस्से को दूर करने के लिए दूसरों की गलतियों को माफ करना सीखें। मित्रों, आप जब तक लोगों को माफ करना नहीं सीखेंगे तब तक आपके जीवन में खुशियां नहीं आएंगी। आपकी एक बहुत बुरी आदत है मित्रों कि आप हर किसी के ऊपर दबाव बनाकर रखते हैं। आप में एक अलग ही प्रकार का अहम है, तो अहम की भावना इस वक्त नहीं आने देना है। जैसा अवसर आपको प्राप्त हो रहा है उसके बारे में जब तक पूरी जानकारी नहीं मिलती है तब तक आगे न बढ़ें। व्यक्तिगत सोच को सुधारने की आवश्यकता है। रिलेशनशिप के लिए यह समय ठीक नहीं है। मित्रों, आपका बदन दर्द बढ़ सकता है।
थोड़ा सा आराम पर आपको ध्यान देने की सलाह दी जाती है और इस समय आपको मित्रों शांतिपूर्ण कैसे काम लेना है, किसी के भी ऊपर आपको किसी भी काम का दबाव नहीं डालना है। तो आइए मित्रों, अब हम आपको बताते हैं कुछ ऐसे चमत्कारी उपाय जो आपके जीवन में खुशियों की और धन धान्य की बहार लेकर आएंगे। मित्रों ध्यान से सुनिएगा। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक अन्न धन की समृद्धि के लिए हर सिंगार के फूलों को लाल कपड्डे में लपेटकर तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से जातक को यदि धन का अभाव है तो वह धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाता है और अचानक ही धन लाभ के योग बनने लगते हैं। इसके अलावा धतूरे की जड्डी रीछ को पूजा घर में स्थापित कर दें। साथ ही नियमित रूप से महाकाली के बीज मंत्र क्रेम की रोज एक माला जाप करें। ऐसा करने से धन से संबंधित सभी समस्याएं मित्रों दूर हो जाएगी। यह तो था पहला उपाय मित्रों। तो मित्रों, इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि अपने जीवन में आपने जो जो परिवर्तन किए थे उन परिवर्तनों के सुखद परिणाम आपको मिलने वाले हैं और बेकार के तनाव को अपने जीवन में बिल्कुल भी जगह न दें। जो परिस्थितियां बिगड़ी हुई थीं वह परिस्थितियां धीरे धीरे ही सही, लेकिन आने वाले समय में सुलझ जाएगी और नजदीकी संबंधियों से आपकी मुलाकात होगी। मित्रों, कोई खास मुद्दा आपसी सहमति से सुलझ सकता है। अगर आप बहुत ज्यादा तनाव से गुजर रहे हैं तो एक सलाह आप लोगों के लिए कि बात करके आप समस्याओं को सुलझाएं। मित्रों, कोई बड़े परिवर्तन की अगर योजना बनाई है तो वह योजना सफल होगी और उस पर काम करने का मन भी आप बना सकते हैं। खास कार्य में रुकावट आने से दोस्तों पर शक हो सकता है, लेकिन यह सिर्फ आपका वहम होगा। मित्रों, आपका कोई काम अगर बिगड़ा है तो उसके पीछे की वजह केवल आप ही है। आपका आलसी स्वभाव, अपरिचित लोगों के साथ ज्यादा संपर्क न बढ़ाएं और मन में जो भी वहम है मित्रों, इन वहम और गलतफहमियों को जल्द से जल्द दूर करें। स्टूडेंट्स अपनी पढ़ाई को लेकर लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। इस वक्त स्टूडेंट्स जो हैं वह सिर्फ मौज मस्ती पर और इधर उधर की बातों में ज्यादा ध्यान दे रहे हैं। मित्रों, बता देते हैं कि बिजनेस के फैसले थोड़े से गड्ढबद्धा सकते हैं, ऊपर नीचे हो सकते हैं तो बेहतर होगा। गुरुजी जी कहते हैं कि मंगलवार और बुधवार को लिया गया कर्ज कभी नहीं चुकता नहीं होता है। ऐसे में इन दो दिनों में कर्ज न लेने की सलाह दी जाती है। आरण से मुक्ति पाने के लिए मंगलवार को भगवान शिव को मसूर की दाल चढ़ाते हुए एयूएम राण मुक्तेश्वर महादेवाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए।
इससे कर्ज से मुक्ति मिल जाती है। हमें बहुत से ज्यादा तक अपनी समस्या बताते हैं कि गुरुजी हमारा कर्ज नहीं उतर रहा है, कर्ज बढ़ गया है। तो आप इस उपाय को एक बार अवश्य करें और जो सलाह आपको दी गई है वह सलाह अवश्य मन, क्योंकि यह जो उपाय है वह शिव पुराण के आधार पर है और जो भगवान शिव में सच्ची आस्था रखता है, जिसे भगवान शिव पर अटूट विश्वास है, भगवान शिव कभी ऐसे भक्तों को निराश नहीं करते हैं। तो बस आप एक बार यह उपाय जरूर आजमा कर देखिएगा, आपका जीवन धन्य हो जाएगा। वही दोस्तों, अगर आपके जीवन में कोई समस्याएं आ रही हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताएं। हम आपको उसे समस्या का उचित समाधान प्राप्त करेंगे। अपने नाम के साथ अपनी समस्या अवश्य लिखें।